हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको कैनन के कलर मशीन जो होती है I R बत्तीस छब्बीस, उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो इसमें कैसे काउंटर सेट करना है <clears throat> और कैसे टोनर के बारे में जानकारी लेनी है कि हमारा टोनर कितना रहेगा, ये चीज़ बताने वाला हूँ। तो वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए जो मेरे पास मॉडल है कैनन का I R C three two two six है। तो इसमें काउंटर चेक करने के लिए कि हमारी मशीन कितनी चली है, इसके लिए आपको ये सबसे टॉप का जो बटन है वन टू थ्री जिस पे लिखा है वो प्रेस करना, ठीक है। इसको प्रेस करते ही आपके स्क्रीन पे काउंटर दिख जाएगा कि कितनी हमारी मशीन चली है। तो इसमें सबसे बड़ी चीज़ है कि जो टोटल 101 है वो ए फोर थ्री और colour A four, colour A three ये सारा काउंट करके दिखाता है, ठीक है। मगर जो और आपको अलग-अलग जानकारी चाहिए कि मेरा A four black and white, A four और colour A three colour, A three black and white कितना कितना निकला है, तो वो आप इसमें क्लियर नहीं कर पाएंगे कि जो ये रीडिंग है 108, 401, 402, 118, 114, ये गलत है, ये सही नहीं है। तो इसको सेट करने के लिए मैं अभी आपको ये बताने वाला हूँ कि क्या आपको करना पड़ेगा। देखिए इस तरह से आप ये रीडिंग बाहर निकाल के भी किसी को दिखा सकते हैं शीट से, ठीक है। प्रिंट लिस्ट को आप टच करेंगे और यस करेंगे तो ऐसी शीट आपको देखिए सेम एज इट निकल आएगी, ठीक है। बट ये गलत है, इससे आपको कुछ जानकारी नहीं मिल पाएगी। तो इसके लिए आपको मैं आज एक सेटिंग बता रहा हूँ जो सर्विस में मोड में जाके आपको सेट करना पड़ेगा, जिससे आपकी काउंटर एकदम सही हो जाएगी और आप आराम से ए फोर और ए थ्री चेक कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको यही बटन फिर से प्रेस करना है, वन टू थ्री वाला। ये प्रेस करने के बाद setting registration, setting registration press करना है आपको, ठीक है। और टू एट टू के बाद आपको एट प्रेस करना है और उसके बाद फिर सेटिंग रजिस्ट्रेशन प्रेस करना पड़ेगा आपको, ठीक है। जैसे ही ये प्रेस करेंगे ये मशीन सर्विस मोड में चली जाएगी। इसके बाद आपको सीधा मोड लिस्ट, ठीक है, मोड लिस्ट में प्रेस करना है। मोड लिस्ट को जैसे ही प्रेस करेंगे आप, आपको दिखाएगा ये चार ऑप्शन। सबसे फर्स्ट ऑप्शन जो है कॉपियर, उसको सिलेक्ट करेंगे हम। इसको सिलेक्ट करने के बाद आपको जाना है, बाकी किसी ऑप्शन को यूज़ नहीं करना है आपको। आपको सीधा सबसे टॉप पे देखिए लिखा है ऑप्शन, ठीक है, ये वाला ऑप्शन जो लिखा है इसको प्रेस करना है, ठीक है। इसको आप टच करेंगे तो सीधा आपको यूज़र सबसे नीचे दिखेगा। देखिए ये इस लाइन में कस्टम के नीचे आपको यूज़र दिखेगा, इसको आपको प्रेस करना है, ठीक है। यूज़र खुलते ही आपको एक काउंटर सेट करने की आ जाएगी, ठीक है। देखिए 101 जो है उसको हम नहीं सेट कर सकते, जो फर्स्ट काउंटर है ये बाय डिफ़ॉल्ट ही रहता है। अगर हम सेकंड को टच करेंगे, देखिए जिस पे 108 लिखा है, तो इसको हम जैसे ही सेट करेंगे सेकंड काउंटर को 108 को, तो यहाँ हम डालेंगे 113, ठीक है। ये देखिए प्रेस करेंगे 113 यहाँ से, तो इसको 113 प्रेस करेंगे जिससे हमारी ए फोर ब्लैक एंड वाइट, ठीक है, जो 113 होता है वो A four black and white की रीडिंग होती है, ठीक है। तो यहाँ हम 113 डाल लेंगे जिससे कि हम कलर मशीन में एक ब्लैक एंड वाइट कितना निकला है ए फोर वो देख पाए, ठीक है। 113 दबाने प्रेस करने के बाद यहाँ पे हम ए, ओके प्रेस करेंगे, ठीक है। देखिए सेकंड कॉलम जो में जो लिख गया है वो 108 में अभी शिफ्ट कर जाएगा मेरे ओके प्रेस करते ही। देखिए ये शिफ्ट कर गया। अब हम इसके बाद थर्ड ऑप्शन पे काउंटर सेट करेंगे। यहाँ पे हम डालेंगे ब्लैक एंड white A three size. अगर वो देखना है तो यहाँ पे हम ऑप्शन यूज़ करें, जो 401 लिखा है यहाँ पे लिखेंगे 112, ठीक है। 112 का जो सेटिंग रहती है ये ए थ्री साइज की रहती है जो कि ब्लैक एंड वाइट कॉपी को दर्शाता है, ठीक है। इसको हम डालेंगे और फिर हम ओके प्रेस करेंगे, ठीक है। ये देखिए ओके प्रेस करते ही जहाँ 401 है वहाँ 112 शिफ्ट कर जाएगा, ये देखिए, ठीक है। और अब हम फोर्थ जगह फोर्थ काउंटर को सेट करेंगे। ये यहाँ पे 402 लिखा है, ठीक है। तो इसको टच करेंगे और यहाँ डालेंगे 123, ठीक है। जो 123 होता है ये आ, कलर ए फोर को काउंट करता है, ठीक है। ये केवल कलर ए फोर को ही काउंट करेगा और बाकी ए थ्री को इसमें काउंट नहीं करेगा। तो ए थ्री के लिए अलग डालेंगे, ठीक है। तो ये फिर वही प्रोसेस 123 डालने के बाद आप ओके प्रेस करेंगे तो 402 जहाँ था वो 123 हो गया। अब हम फाइव काउंट काउंटर नंबर पाँच सेट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम डालेंगे 122, ठीक है। 122 जो काउंटर है वो आपका दर्शाता है ए थ्री साइज कलर, ठीक है। इसमें ए थ्री साइज में लीगल भी आता है, ठीक है। मशीन ए थ्री साइज में लीगल को भी कवर कर लेगी और ए थ्री साइज को। इसी तरह ब्लैक एंड वाइट में भी 112 को जो है लीगल भी कवर कर लेगा, ठीक है। तो इसको ओके करेंगे और यहाँ 118 की जगह पे 122 हो जाएगा। अब फिफ्थ छठे नंबर पे हम फिर प्रेस करेंगे, जो 114 लिखा हुआ है यहाँ पे हम लिखेंगे पाँच सौ दो, ठीक है। तो 502 की जो रीडिंग होती है वो होती है आपकी स्कैनिंग की। तो इसमें क्या है, A four size, A three size, legal size सबको ये काउंट करके 502 में दिखा देगा, ठीक है। और ये सब प्रेस करने के बाद 502 प्रेस कर लिया, इसके बाद आपको ओके प्रेस करना है। तो इस तरह से ये हमारी पूरी रीडिंग सेट हो गई। टोटल 101 वो सबको दिखाता है और 113 ए फोर ब्लैक एंड वाइट को दिखाता है, 112 ब्लैक एंड वाइट A three को दिखाता है और 123 जो है कलर को दिखाता है, ठीक है, ब्लैक एंड वाइट। और 122 दिखाता है आपको ए थ्री साइज कलर को, ठीक है। और 502 तो स्कैनिंग का दिखाता है। अब हम इसको सेट कर चुके हैं। इसके बाद अब हम देखेंगे कि हमारा काउंटर सही सेट हुआ कि नहीं, ठीक है। तो फिर से हम काउंटर चेक करने के लिए एक, एक दो तीन वाला बटन प्रेस करेंगे और ओके करके देख लेंगे, ठीक है। और प्रिंट लिस्ट को अगर यस करेंगे तो एक जो शुरू में मैंने दिखाया था वैसी ही शीट एक निकल आएगी, ठीक है। देखिए पहले वाली शीट भी मैंने रख रखी है और अभी देखिए मैंने लिखा हुआ सब इसमें है। इसमें साथ साथ में लिखा भी है ब्लैक एंड वाइट स्मॉल या black and white large, large means A three size और लीगल साइज उसमें आते हैं, ठीक है। ये देखिए इधर सब लिखा है, तो आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा और इस पर भी शो कर रहा है, ठीक है, इस पर भी देख सकते हैं आप इस तरह से देख। और ये स्टेटस मॉनिटर है, इसको प्रेस करेंगे और कंज्यूमेबल को प्रेस करेंगे तो आपका टोनर का स्टेटस मालूम पड़ जाएगा कितने परसेंट है और कौन सा टोनर लगता है। चेक कनेक्शन, चेक कंज्यूमेबल पे प्रेस करेंगे तो ये कौन सा टोनर किस लगता है वो बता देगा, ठीक है। इसमें टोनर 67 लगता है। तो इस तरह से आप इसमें टोनर का भी स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो बाकी और इन्फॉर्मेशन के लिए आप वीडियो देखते रहिए, कमेंट करिए, मेरी प्लेलिस्ट पे जाइए, चेक करिए। कुछ भी और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट करिए, मैं वीडियो बनाऊंगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.